Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet Brains आपको 100% फ्री एजुकेशन देता है और कंटेंट भी उम्दा क्वालिटी का रहता है, तो इसका लाभ उठाते रहिएगा। तो आज आते हैं आज के वीडियो पे। आज का वीडियो है क्लास 12th Hindi इलेक्टिव की हमारी बुक है अंतरा भाग 2। इसका काव्य खंड का अध्याय है तृतीय, Yeh Deep Akela Maine Dekha Ek Boond। तो यहाँ इस पार्ट में हमारे सामने दो कविताएं प्रस्तुत करी हैं सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी द्वारा। ये दोनों ही कविताएं जो हमारे सामने हैं, एक तो जो है प्रतीकात्मक कविता है Yeh Deep Akela, और दूसरा जो कविता है Maine Dekha Ek Boond, ये आदर्शवादी विचारों से ओतप्रोत पूरी तरीके से कविता है। दोनों ही कविता का हम डिटेल एक्सप्लेनेशन और एनसीईआरटी सोल्यूशन आपको पहले करा चुके हैं। तो आज हम क्या करेंगे, आज हम जो है इसका कंप्लीट चैप्टर रिवीजन करेंगे। अर्थात यहाँ पर जब हमारा क्या कहते हैं एग्जाम या टेस्ट होते हैं तो हमें लगता है कि एक शॉट में हम पूरा चैप्टर समझ जाएं, तो यहाँ पर आप एक ही शॉट में और फटाफट पूरे चैप्टर को समझेंगे। इसके लिए हम आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन तो आप पहले से समझ ही चुके हैं, तो यहाँ फटाफट हम जो है कविता को समझेंगे, इसका सार देखेंगे दोनों ही कविताओं के और कुछ प्रश्न भी करेंगे। ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा आपके रिवीजन या आपके टेस्ट और एग्जाम्स के दौरान आपको पढ़ने के लिए। लेकिन अगर आप पहली बार इस कविता को पढ़ने जा रहे हैं तो डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ ही शुरू करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम कविता का डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको नहीं देंगे। यहाँ पर हम क्या करेंगे, फटाफट चीज़ों को समझेंगे, यानी कि जो हम पढ़ चुके हैं उसी को रिवाइज करेंगे। अच्छा, आते हैं हम सबसे पहले अपनी कविता पे। तो सबसे पहले हम कविता को पढ़ेंगे और फिर इसको समझेंगे। तो कविता क्या है? Yeh Deep Akela स्नेह भरा, गर्व भरा मद माता पर इसको भी पंक्ति को दे दो। यह जन है गाता गीत जिन्हें फिर और कौन गाएगा, पंडुब्बा ये मोती सच्चे फिर कौन कृति लाएगा। यह समिधा ऐसी आग हटीला बिरला सुलगाएगा। यह द्वितीय यह अद्वितीय यह मे, यह मेरा यह मैं स्वयं विसर्जित, यह दीप अकेला स्नेह भरा है गर्व भरा मद माता पर इसको भी पंक्ति को दे दो। तो इस कविता को अज्ञेय जी ने जो है प्रतीकात्मक कविता कहा है। क्यों कहा है, क्यों उसको प्रतीकात्मक कविता बोली जा रही है? क्योंकि यहाँ पर जो दीप है उसे एक व्यक्ति बोला गया है और पंक्ति को दे दो, अर्थात पंक्ति क्या है, वो एक समाज है। जैसे दीप अकेला जलता है तो क्या होता है, उसमें सब कुछ होता है, रोशनी होती है, उसमें स्नेह रूपी तेल भरा होता है, वो जगमगाता है, हवा चलती है, लहलहाता है, सब कुछ है, गर्व है, मदमातापन है, सभी कुछ। लेकिन अगर वो पंक्ति से अलग है तो वो अपने महत्व को खो देता है।
क्या होता है, हम अब आप ऐसे समझिए, जैसे दीपावली है या कहीं पर भी कभी कोई त्यौहार होता है, आप अपने घर में बहुत सारे दीपक को जलाते हैं। एक अकेला दीपक कहीं रख दो वहाँ और कहीं पर लाइन से दीपक सजा दो, तो सुंदर कौन सा लग रहा है, कौन ज़्यादा अच्छा लगता है? जो दीपक पंक्ति में सजे हुए हैं यानी कि लाइन में सजे हैं वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो उसी तरीके से यहाँ पर बोला गया है कि वो उसके अंदर सब कुछ है, अब चूंकि वो इस पंक्ति में शामिल नहीं है इसलिए उसका कोई महत्व नहीं हो पा रहा। उसी तरीके से जैसे एक व्यक्ति जिसके अंदर सब कुछ होता है, कहने का तात्पर्य क्या है, वो गुणों से परिपूर्ण है, उसके पास भावनाएं हैं, संपन्नता है, सभी कुछ है। अगर वो समाज से अलग है तो उसका कोई महत्व नहीं है। क्यों? क्योंकि वो अपने स्किल्स से समाज को कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा सकता और समाज से दूर रहेगा तो समाज के भी फ़ायदे वो नहीं उठा सकता और मतलब आप अपने स्किल के ज़रिए वो समाज को उन्नति नहीं दे सकता। तो इसीलिए यहाँ पर ये समझाने की कोशिश की गई है कि जैसे अकेला दीप जो है अपने महत्व को खो देता है, तो उन्होंने बोला कि इस दीपक को पंक्ति में दे दो और उसी तरीके से व्यक्ति को भी समाज में सम्मिलित कर लो। क्यों इन्होंने प्रतीकात्मक इसको बोला? जैसे जिस प्रकार समुद्र में जाकर, समुद्र की गहराइयों में जाकर गोताखोर जाकर मोती को निकालता है, हम्म अब मोती को निकालता है, अगर वो समाज में शामिल नहीं होगा तो क्या हमें वो मोतियां प्राप्त होंगी? हमें प्राप्त नहीं हो सकती। और ना ही गोताखोर को उस मोती के जरिए कोई लाभ प्राप्त हो सकता है, क्योंकि वो अपने लाए हुए इस चीज़ को बेच नहीं सकता तो उसको भी धन प्राप्त नहीं होगा। तो इसलिए दोनों का ही महत्व क्या है, हमें अगर वो अनमोल मोती चाहिए तो हमें गोताखोर को समाज में शामिल करना पड़ेगा, और अगर गोताखोर को उस लाए गए मोती से लाभ प्राप्त करना है तो भी उसको समाज में ही शामिल होना पड़ेगा। तो यहाँ पर उन्होंने कई प्रतीकात्मक तौर पर हमको समझाया है, जैसे यहाँ पर गीत गाता, गोताखोर और जो है आग सुलगाने का, यानी कि समाज में क्रांति लाने के लिए, संविधा के लिए, तो कई तरीके से उन्होंने यहाँ पर हमको समझाने का प्रयत्न किया है। आगे क्या है कविता देखिए। यह मधु है स्वयं काल को मौना का युग संचय, यह गोरस जीवन कामधेनु का अमृत पूत पय, यह अंकुर फोड़ धरा को रवि को ताकता निर्भय, यह प्रकृत स्वयंभू ब्रह्म अयुत इसको भी शक्ति को दे दो, यह Deep Akela स्नेह भरा है गर्भ भरा मद माता पर इसको भी पंक्ति को दे दो। तो अब ये यहाँ पर क्या कह रहे हैं, जैसे मधुमक्खियां जो हैं वो बहुत सारा रस को इकट्ठा करती रहती हैं, करती है ना रस बहुत सारा इकट्ठा और ले जाकर उसे अपने छत्ते में इकट्ठा कर लेती हैं। अब वो क्या है, अब उन्होंने मेहनत तो करी है, लेकिन अब उनकी मेहनत का अगर मुझे फल नहीं मिल रहा है तो कोई मतलब। उसी तरीके से इन्होंने यहाँ पर बताया कि कवि कवि हो या व्यक्ति हो, वो भी क्या है, बहुत सारी कृतियों की रचना करता है और एकत्र करता रहता है। अगर वो समाज में शामिल नहीं होगा तो हमें भी उन कवि जो जितनी भी कविताएं हैं उनका रस पान करने को नहीं मिलेगा। और कवि के द्वारा एकत्र की गई जो रचनाएं हैं ये कामधेनु गाय के दूध के समान हैं। यानी कि कामधेनु एक ऐसी गाय थी जिसका दूध, जिसके द्वारा प्राप्त दूध जो है अमृत के समान मीठा होता था और उससे दूध कभी ख़त्म ही नहीं होता। जैसे गाय होती है एक, एक टाइम पीरियड के लिए दूध देती है, लेकिन वो चौबीसों घंटे दूध देती थी। जब आप कोई भूखा पहुंच जाए तो वो आपको उनसे खाने को या पीने को प्राप्त हो जाएगा। तो उसी तरीके से उन्होंने बताया कि जो कवियों द्वारा एकत्र की गई कृतियां हैं वो कैसी हैं, जैसे कि कामधेनु गाय के समान, अर्थात उसमें से हमेशा रस या अमृत प्राप्त होता ही रहता है। तो अर्थात इस व्यक्ति अर्थात इस दीपक को जो है इसे समाज में यानी पंक्ति में शामिल कर लो। यह वह विश्वास नहीं जो अपनी लघुता से भी कांपे, यह पीड़ा वह पीड़ा जिसकी गहराई को स्वयं उसी ने नापा। कुत्सा अपमान अवज्ञा के धुंधलाते कड़वे तम में यह सदा द्रवित चिर जागरूक अनुरक्त नेत्र। अवलंब बाहु यह चिर अखंड अपनाता जिज्ञासु प्रबुद्ध सदा श्रद्धा में इसको भक्ति को दे दो। यह दीप अकेला स्नेह भरा है गर्भ भरा मद माता पर इसको भी पंक्ति को दे दो। तो अब इन्होंने यहाँ पर क्या बताया, एक दीपक अर्थात एक व्यक्ति के अंदर बहुत सारी खूबियां हैं और बहुत सारी बुराइयां भी हैं, तो सभी के अंदर होती। तो क्या है, अब वो जो व्यक्ति यहाँ अर्थात दीपक अर्थात यहाँ पर एक व्यक्ति से है, तो उसके अंदर बहुत सारी खूबियां हैं। अब इसको भी अगर हम समाज में शामिल कर लें तो हम इससे बहुत ज़्यादा लाभ को प्राप्त कर सकते हैं, अर्थात इस दीपक को पंक्ति को दे दो। तो ये हमारी कविता थी। अब इसका फटाफट हम सार देख लेते हैं क्या दिया है। इस कविता का संदेश है कि व्यक्ति और समाज एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, इसीलिए व्यक्ति का गुण, उसका कौशल, उसकी रचनात्मकता समाज के काम आनी चाहिए। जिस तरह एक दीपक के लिए अकेले जलने से बेहतर है दीपकों की कतार में जलना, उसी तरह व्यक्ति के लिए समाज से जुड़े रहकर अपने जीवन को सार्थक बनाना चाहिए। इस कविता में दीपक प्रभावशाली व्यक्ति का प्रतीक है और पंक्ति समाज का प्रतीक है। तो समझ में आया ना कि व्यक्ति के अंदर बहुत सारी खूबियां होती हैं और वो समाज को उन्नति की ओर अग्रसर कर सकता है। अगर वो व्यक्ति समाज में शामिल नहीं होगा तो समाज को भी नुकसान है। इसलिए व्यक्ति को समाज में शामिल करिए ताकि समाज को उन्नति प्राप्त हो सके। तो यहाँ पर ये प्रतीक के तौर पर दीपक और क्या कहते हैं दीपक और पंक्ति को व्यक्ति और समाज का प्रतीक बताकर यहाँ कविता प्रस्तुत की गई है। अब आते हैं हम अपनी दूसरी कविता पर। छोटी सी कविता है लेकिन बहुत कुछ बोल रही है। क्या है? मैंने देखा एक बूंद सहसा उछली सागर के झाग से, रंग गई क्षण भर ढलते सूरज की आग से। मुझको दिख गया सूने विराट के सम्मुख, हर आलोक छुआ अपनापन है उन्मोचन नश्वरता के दाग से। तो अब इस कविता में क्या था कि हमारे कवि जो हैं वो गए समुद्र के किनारे, लहर आई, लहर से जो है एक बूंद अलग हुई और ऊपर की तरफ उठी, और चूंकि ढलता हुआ सूरज था अर्थात शाम का सूरज था, तो उसकी किरणों से वो जो बूंद थी वो कुछ पल के लिए सुनहरी हो गई और फिर वो पानी में जाकर उसने अपने अस्तित्व को खो दिया। तो अब इसको वो क्या कहना चाह रहे हैं, ये तो एक सिंपल प्राकृतिक क्रिया थी, लेकिन इस पे उन्होंने अपने आदर्शों को कैसे समाविष्ट किया, इसको बोला हमने आदर्शवादी कविता है, आदर्शवादी विचार की कविता है, कैसे इन्होंने बोला। तो कवि यहाँ बोलते हैं कि ये जो समुद्र है ये क्या है, अनश्वर है, लेकिन अगर ये क्या है, इससे एक बूंद निकलती है और तो क्या है, अगर हम इससे अलग होते हैं तो हमारा अस्तित्व क्या है, नश्वर हो जाता है, और हम फिर से मिल जाएंगे तो हम नश्वर हो जाएंगे। तो कहने का उनका तात्पर्य यहाँ था कि ये जो व्यक्ति का समाविष्ट किया जा रहा है, करा जा रहा है, तात्पर्य यहाँ पर है कि हम अपने कर्मों द्वारा क्या है, इस जग में जगमगाते रहते हैं और जगमगाते हैं। और क्यों जगमगा रहे हैं? क्योंकि हमने समाज में रहकर ऐसे कर्मों का किया है। अगर हम, हमारा शरीर नश्वर है, हम कभी ना कभी जाकर हम खत्म हो जाएंगे, लेकिन हम हमेशा के लिए जगमगाते रहें, इसके लिए अपने कर्मों को हमें बहुत ही ज़्यादा करने की ज़रूरत है। तो उन्होंने ये बताया कि वो बूंद जो थी, वो बूंद क्या था कि वो एक आम व्यक्ति था, लेकिन आम व्यक्ति जैसे ही समुद्र से ऊपर आया, क्षण भर के लिए उसने अपने अस्तित्व को बदला, अर्थात उसने अपने कर्मों द्वारा अपने आप को जो है प्रसिद्ध कर दिया और फिर वो नश्वरता को प्राप्त हो गया, उसने अपना जो है संपूर्ण अस्तित्व को खो दिया। कहने का तात्पर्य कि उन्होंने कर्मों द्वारा अपने आप को हमेशा के लिए, कहते हैं ना, बूंद बूंद से सागर बनता है, बूंद बूंद से सागर बनता है। सागर का अस्तित्व कैसा है, उस बूंद से है, और बूंद क्या अस्तित्व कैसा है, अपने कर्मों से है। हम्म जब वो अच्छे कर्म करता है तो वो हमेशा के लिए जीवित रहता है। तो यहाँ पर उन्होंने बूंद और सागर के जरिए हमें बहुत कुछ समझाने का प्रयास किया है। अब इस कविता का सारांश क्या है? Maine Dekha Ek Boond कविता अज्ञेय द्वारा रचित एक मुक्तक काव्य है। इस कविता के माध्यम से कवि अज्ञेय कबीरदास की विचारधारा का समर्थन करते हैं। कवि ने ईश्वर को सत्य कहा है। कवि के अनुसार शरीर नश्वर है और जो समुद्र के उस बूंद के समान है, यानी कि बूंद के समान वो नश्वर हमने शरीर बताया।
जो सूरज की तपिश के कारण आसमान में बादल बनकर कहीं ही दूर चला जाता है। अर्थात कहने का तात्पर्य क्या है कि वो एक नश बूंद क्या थी, नश्वर थी, लेकिन जैसे ही वो सागर से बाहर आई अपने अपने आप को बदल लिया, अर्थात वो सुनहले रंग में रंग गई, तो सबकी निगाह उस पर गई। तो वही दिया है, इस समाज में बहुत से लोग रहते हैं, वो क्या करते हैं, जब वो आप अपने समाज से अपने कर्मों के द्वारा ऊपर उठते हैं, एक तारे की तरह चमकते हैं और फिर वो उसी में समाज में विलय हो जाते हैं, नश्वरता प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन उनके कर्म हमेशा जगमगाते रहते हैं। अर्थात वो सुनहली बूंद जो है जिसने अपने अस्तित्व को कुछ पल के लिए चेंज किया था, उसके कारण वो हमेशा प्रकाश में रहती है। तो ये हो गई हमारी दोनों कविताएं, उसका सारांश। अब कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं, क्या क्वेश्चंस दिया है। यह वह विश्वास नहीं जो अपनी लघुता से भी कांपा, वह पीड़ा जिसकी गहराई को स्वयं उसी ने नापा। तो यहाँ पर दो पंक्तियां दी गई हैं। उपर्युक्त पंक्ति का काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। अब काव्य सौंदर्य जो हमें स्पष्ट करना होता है, इसे हम दो तरीके से, मतलब दो पार्ट में करते हैं। पहला पार्ट होता है हमारा भाव पक्ष और दूसरा होता है कला पक्ष। भाव पक्ष अर्थात इस पंक्ति में हमें क्या समझाने की कोशिश की गई है, क्या बोला जा रहा है, ये हम बताएंगे। और कला पक्ष में इसको लिखते समय क्या क्या जादू किया गया है ये हम बताएंगे। इसमें कैसी भाषा है, कैसी शब्दावली है, किस तरह के छंद हैं, सभी कुछ बताएंगे। तो चलिए देखें क्या है। पहला है, आता है हमारा भाव पक्ष। दीपक व्यक्ति का प्रतीक है। दीपक का वर्णन करते हुए वह मानव का वर्णन करता है। यह दीपक उस विश्वास का प्रतीक है जो आकार में लघु है किंतु कांपता नहीं है। यह पीड़ित है किंतु अपनी पीड़ा को ये इसने स्वयं ही नापा है। अर्थात मनुष्य आत्मविश्वास से परिपूर्ण है, दुखों को सहन करने में सक्षम है, जागरूक और प्रबुद्ध है। वह अपनी पीड़ा को स्वयं ही समझता है। कहने का तात्पर्य है मनुष्य स्वर गुण संपन्न है एवं आत्मविश्वासी है। तो उन्होंने क्या बताया, एक दीपक जो है वो बहुत छोटा होता है, लेकिन उसके अंदर पूरा आत्मविश्वास होता है कि मैं रोशनी को दूसरों से को जगमगा सकता हूँ, और वो इसी विश्वास के साथ जलता रहता है। उसी प्रकार दीपक क्या है, व्यक्ति है। तो व्यक्ति भी एक समाज में एक लघु लघु सबसे छोटी इकाई होती है, तो लघु है, लेकिन तब भी उसके अंदर सर्वगुण संपन्न सभी गुण हैं और वो अपने कर्मों के जरिए ही समाज को उन्नति प्रदान करता है। वह पीड़ा से विचलित नहीं होता। कवि को उसकी आलोचनाएं कभी हिला नहीं सकती। उसने आलोचनाओं को साहस के साथ स्वीकारा व लघुता में भी हीनता की अनुभूति की। कोई लाख उसकी बुराई करते रहे उसे मनुष्य की, अर्थात दीपक को भी जो है हवा के थपेड़े बुझाने की कोशिश करें, लेकिन वो बुझता नहीं है, वो पूरे आत्मविश्वास के साथ जलता रहता है। उसी तरह व्यक्ति को भी बहुत सारी आलोचनाओं और कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, लेकिन तब भी वो अपने पथ पर बना रहता है।
अब आते हैं कला पक्ष। इसमें तत्सम शब्दावली का प्रयोग है। पूरी कविता, दोनों कविताओं में ही तत्सम शब्दावली का प्रयोग है, ध्यान रखिएगा। मुक्तक छंद है तथा भाषा में लाक्षणिकता यानी कि लक्षण को दिखाया जा रहा है। भावानुकूल सार्थक शब्दों का प्रयोग किया है, मतलब जितने भी शब्द इस्तेमाल किए गए हैं ये सभी सार्थक हैं और पूरी तरीके से भावों से भरे हुए हैं। प्रतीकों के सहारे मनुष्य के सर्वगुण संपन्न व्यक्तित्व का चित्रण किया गया है। दीप एकाकी मानव का प्रतीक है, पंक्ति समिष्ट का घोतक है। यह प्रयोगवाद की कविता है। तो अज्ञेय जी प्रयोगवादी कवि हैं, तो इनकी कविताएं कहाँ आएंगी? प्रयोगवादी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीत और मोती का महत्व कब होता है? गीत का अर्थ गायन से संबंधित है। मोती तभी सार्थक होता है जब गोताखोर उसे निकालते हैं। कागज पर लिखे गीत की कोई पहचान नहीं है, लेकिन जब वह गाया जाता है तो मान, मान्यता बनाई जाती है। इसी तरह समुद्र के नीचे स्थित मोती का कोई मूल्य नहीं है, इसका मूल्य तभी है जब गोताखोर द्वारा इसको बाहर लाया जाता है। तो यहाँ पर क्या है, कागज पे लिखा गीत कोई मान्यता नहीं रखता, उसी प्रकार जिस प्रकार समुद्र की अतल गहराइयों में पड़ा मोती कोई मान्यता नहीं रखता। वो कब दोनों मान्यता रखते हैं? जब उस लिखे गीत को कोई गीतकार गाता है तब वो मान्यता रखता है, और जब उस समुद्र की अतल गहराइयों से कोई मोती को निकालकर बाहर लाता है तब उस मोती की मान्यता होती है। नेक्स्ट है, सागर और बूंद से कवि का क्या अभिप्राय है? हमारी दूसरी कविता Maine Dekha Ek Boond में सागर और बूंद से कवि क्या कहना चाहते हैं? सागर और बूंद से आशय है कि एक बूंद अचानक समुद्र से के किनारे से अलग हो जाती है। सूर्यास्त के समय सुनहरी आभा उस बूंद पर फैल जाती है और एक पल के लिए यह सुनहरे रूप में चमकती है और फिर सागर में गायब हो जाती है। कवि ने इसके माध्यम से दुनिया में साम्राज्यवाद का एक अनूठा उदाहरण प्रस्तुत किया है कि मतलब यह बूंद क्या है और सागर क्या है, ये तो हमने कविता में देख लिया। तो यहाँ पर उन्होंने साम्राज्यवाद, चारों तरफ समाज, जो समाज में जो एक सत्ता, प्रभुसत्ता फैली हुई है उसके बारे में समझाने की कोशिश करी है और हमें एक बूंद के मा-, माफिक जो है अपने अस्तित्व को इन सभी साम्राज्यवादों से अलग करके चमकाना है, जैसे कि हमारे महापुरुषों ने चमकाया है उसी प्रकार। तो यहाँ पर हमारा ये चैप्टर का डिटेल एक्सप्लेनेशन खत्म होता है। तो आपको अभी तक समझ में आ गया होगा कि कैसे हमने क्या-क्या करना है। तो देखिए, हमारा जो चैनल है Magnet Brains, ये आपको 100% फ्री एजुकेशन देता है किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक। हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों ही चैनल्स पे आपको जितने भी वीडियोस मिलते हैं ये 100% फ्री रहते हैं।
तो ये ध्यान रखिए कि यहाँ पर आपको जितना भी फ्री एजुकेशन प्राप्त दिया जा रहा है, इसके लिए आपसे कोई पेमेंट नहीं लिया जाता। हम किसी भी तरह के कूपन को नहीं बेचते हैं। कहीं पर भी आपको ऐसा नहीं है कि दो वीडियो दिखाने के बाद हम आपसे बोलें कि तीसरे वीडियो के लिए आपको कोई कूपन लेना पड़ेगा या कुछ पेमेंट करना पड़ेगा। तो इसलिए यहाँ पर आपको 100% फ्री एजुकेशन दी जाती है। साथ ही आप यहाँ पर आकर, यानी कि हमारे अब ये जितने भी वीडियोज़ हैं आपको यूट्यूब पे, हमारी वेबसाइट पे और हमारे ऐप पे पूरे इजीली अवेलेबल हैं और टोटली अरेंज है। मतलब हमारी वेबसाइट और आपको हमारे चैनल पे ये सारे वीडियोस एक साथ, जैसे हम बुक्स में ओपन करते हैं ना, एक के बाद एक चैप्टर होते हैं, उसी तरीके से आपको हमारे ऐप में भी ये सारे वीडियोस पूरी तरीके से अरेंज मिलेंगे और हमारी वेबसाइट पे भी। आप डेली अपडेट होने के लिए हमारे सोशल अकाउंट से जुड़ सकते हैं, जिनमें हमारा फेसबुक अकाउंट है, व्हाट्सअप है, ट्विटर है, टेलीग्राम है, इंस्टाग्राम है। यहाँ पर आप हमारी वेबसाइट के डेली अपडेट्स ले सकते हैं। तो ये तो हमारी ये पूरे चैनल की जानकारी थी। आपने ये वीडियो देखा, आपको अच्छा लगा तो आप हमारे इस हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.